Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous Indian poet Gurudev Rabindranath Tagore की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है Thou Hast Made Me Endless. ये पोएम उनकी फेमस कलेक्शन Gitanjali में 1910 में पब्लिश की गई थी और साथ ही ये Gitanjali की फर्स्ट पोएम भी है, इसलिए इसे सॉन्ग वन के नाम से भी जाना जाता है। इस पोएम में पोएट ने दो चीज़ें बताई हैं। पहली तो ये कि God जो हैं वो हम सभी के master हैं, उन्होंने ही हमें ये लाइफ दी है और वो ही हमसे ये लाइफ छीन भी सकते हैं। हम उनके लिए बस एक बांसुरी की तरह हैं जिसे वो अपने मन अनुसार बजा रहे हैं। साथ ही यहाँ पर जो हिंदू डॉक्ट्राइन ऑफ ट्रांसमाइग्रेशन है उसे भी एक्सप्लेन किया गया है। यानी कि फ्रेंड्स, जो हिंदू धर्म में माना जाता है कि जब कोई इंसान मरता है तो उसका शरीर नष्ट होता है, उसकी आत्मा नहीं, बल्कि वो दोबारा फिर से जन्म लेता है एक नए शरीर के साथ। और ये circle of rebirth and death जो है ये तब तक चलते रहता है जब तक उस इंसान को मोक्ष नहीं प्राप्त हो जाता। तो इस पोएम में पोएट ने भी यही बात हमें यहाँ पर समझाई है। फ्रेंड्स, Rabindranath Tagore का जन्म हुआ था सेवेंथ मई 1861 में और उनकी डेथ हुई थी सेवेंथ अगस्त 1941 में। वो बार्ड ऑफ बंगाल और गुरुदेव इन नामों से भी जाने जाते हैं। वो एक फेमस पोएट, म्यूजिशियन और आर्टिस्ट थे और साथ ही उन्हें उनकी पोएम की कलेक्शन जो है Gitanjali, उसके लिए नोबेल प्राइज़ इन लिटरेचर मिला था 1913 में और ये अवार्ड पाने वाले वो पहले नॉन यूरोपियन थे। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। Thou hast made me endless, यानी आपने मुझे अनंत बना दिया है, मैं कभी ख़त्म नहीं होऊंगा, हमेशा एग्जिस्ट करूँगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जो स्टार्टिंग के वर्ड्स हैं दाउ हैस्ट, ये ओल्ड इंग्लिश वर्ड्स हैं और अभी हम इन्हें लिखेंगे you have, you have made me endless. Such is thy pleasure. Thy भी एक ओल्ड इंग्लिश वर्ड है जिसका मतलब है your. Such is your pleasure. और ये किसके लिए यूज़ हुआ है दाउ और दाई, तो God के लिए। पोइट कहते हैं कि मैं एंडलेस हो गया हूँ और ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि आपके प्लेजर के कारण। आपने ही खुश होकर मुझे एंडलेस बना दिया है, मेरा एग्जिस्टेंस अब कभी ख़त्म नहीं होगा। This frail vessel thou emptiest again and again.
यानी मेरा ये शरीर जो कि एक फ्रेल वेसल है, यानी एक नाजुक सा बर्तन है, उसे आप बार बार खाली करते हैं। जब मेरी डेथ हो जाती है तो मेरे ये शरीर को आप खाली कर देते हैं। And fillest it ever with fresh life, और फिर आप इसे दोबारा एक नई ज़िंदगी से भर देते हैं। यानी मेरा दोबारा जन्म होता है जब मैं मरता हूँ और मैं दोबारा फिर से जन्म लेता हूँ। इस तरह से मैं एंडलेस हो गया हूँ। फ्रेंड्स, यही हिंदू डॉक्ट्राइन ऑफ ट्रांसमाइग्रेशन है कि डेथ के बाद दोबारा से पुनर्जन्म होना। यही है हिंदू डॉक्ट्राइन ऑफ ट्रांसमाइग्रेशन और ये तब तक चलती है जब तक किसी इंसान को मोक्ष नहीं मिल जाता। This little flute of a reed, reed यानी बांस, तो पोइट कहते हैं कि ये बांस की छोटी सी बांसुरी, और ये क्या है तो मेरा शरीर, मेरा शरीर एक बांसुरी है। Thou hast carried over hills and dales, इसलिए आप अपने साथ लेकर गए हैं मेरे इस शरीर को पहाड़ों पर और घाटियों पर, डेल्स यानी घाटियाँ, आप मेरे इस शरीर को अपने साथ लेकर गए हैं बिल्कुल किसी बांसुरी की तरह। And hast breathed through it melodies eternally new, और किसी म्यूजिशियन की तरह आप मेरे इस शरीर में फूंक मारते हैं और मेरे शरीर से एक न्यू मेलोडी आती है, यानी मेरा दोबारा पुनर्जन्म होता है, मुझे एक फ्रेश स्टार्ट मिलती है। यानी इस तरह मुझे नया जीवन दे करके आप मेरी इस बांसुरी जैसी शरीर से एक म्यूज़िक बजा रहे हैं, आप एक म्यूजिशियन हैं। At the immortal touch of thy hands, यानी आपके हाथों के छूने पर, उन हाथों के जो कि इमॉर्टल हैं, क्योंकि God खुद ही इमॉर्टल हैं। My little heart loses its limits in joy, मेरा ये दिल अपनी फिज़िकल लिमिट्स को भूल जाता है कि वो मेरे शरीर में है तो उसे किस तरह धड़कना चाहिए, इतना खुश हो जाता है वो। And gives birth to utterance ineffable, और ऐसी बातें कह देता है जिसे कहना बहुत ही मुश्किल था मेरे लिए। और ये कौन कह रहा है तो मेरा दिल, मुझसे तो नहीं कहा जाएगा, लेकिन मेरा दिल आपके टच के कारण, आपके इस इमॉर्टल टच के कारण इतना खुश हो जाता है कि ऐसी बातें कह देता है जो उसे नहीं कहनी चाहिए। Thy infinite gifts come to me, आपके ये जो गिफ्ट्स हैं, ये मेरी लाइफ, ये सब मुझ तक आते हैं। Only on these very small hands of mine, मेरे इन बहुत ही छोटे हाथों से। मैं इन हाथों से एक बार में ज़्यादा कुछ नहीं ले सकता, बहुत छोटे हाथ हैं मेरे, और आपके गिफ्ट जो हैं वो इन्फिनाइट हैं, यानी कभी ख़त्म नहीं होते।
Ages pass and still thou pourest, यानी एजेस बीत चुके हैं, बहुत समय बीत चुका है और आप अभी भी अपने गिफ्ट्स मुझे दे ही रहे हैं। आपके गिफ्ट्स अभी तक ख़त्म नहीं हुए हैं। And still there is room to fill, और अब भी आपके गिफ्ट्स को रखने के लिए मेरे पास बहुत जगह है, इसलिए आप ये गिफ्ट्स मुझे देते जाइए। भले ही मेरे हाथ छोटे हैं, मुझे समय लगेगा आपके गिफ्ट्स को लेने में, लेकिन आप मुझे अपने गिफ्ट्स देते जाइए, रुकिए मत। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। पोएम बहुत ही ब्यूटीफुल है, एक प्रेयर की तरह है गॉड के लिए, जो बताती है कि किस तरह हमारी लाइफ पूरी तरह गॉड पर डिपेंडेंट है। हमारी डेथ और हमारा रीबर्थ ये बिल्कुल गॉड के हाथों में है और हमारी ज़िंदगी में किस तरह की खुशियाँ आएंगी ये भी गॉड डिसाइड करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी Rabindranath Tagore की poem Thou Hast Made Me Endless.